गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि मिस नी ने उन मरे हुए डीमंस की कल्टीवेशन पावर को सीधा वांग के अंदर ट्रांसफर कर दिया था ताकि वांग आगे से सभी डीमंस को खत्म कर सके। जिसके बाद उन्होंने वहाँ से टियान लैंड सेक्ट के ट्रेजर को वापस से तियान लैंड सेक्ट में भेज दिया था। अब आगे जहां हम इस एपिसोड की शुरुआत में उसी फॉर्मेशन से अभी भी उन डीमंस पर अटैक होते हुए देखते हैं, पर तभी अब उस फॉर्मेशन पर लगा हुआ तियान लैंड सेक्ट का ट्रेजर वापस से वहां से तियान लैंड सेक्ट में चला जाता है, जिस कारण उन डीमंस के ऊपर से वो स्टैचू वाली पावर खत्म हो जाती है और वो बचे हुए सभी डीमंस अब वहाँ हिल पा रहे होते हैं। पर वो बिजली अभी भी बाहर निकल उन डीमंस को खत्म कर रही होती है। अब यह देखकर वो डीमंस वहाँ से भाग जाते हैं, पर तभी वो लोग वहाँ एक जगह पर रुककर आपस में बात कर रहे होते हैं कि यह सब सिर्फ और सिर्फ मिस नी की वजह से हुआ है, इसलिए चलो हम सभी मिलकर मिस नी को जान से मार डालें। तभी अब दूसरी तरफ चैंग वहाँ जेनवी से कहता है कि अब तो फॉर्मेशन का शील्ड यहाँ से हट चुका है, इसलिए अब हम लोग वहाँ नीचे की ओर जा सकते हैं। अब यह सुनकर जेनवी वहाँ जुहोंगी को देख कहती है कि यहाँ एक काफी पावरफुल डीमन है जो कि युवान जिन रियल्म तक पहुँच चुका है। जिसके बाद मास्टर झांग वहाँ ऊपर की ओर अपनी बहन को देख कहते हैं कि बहन देखो मैं यहाँ हूँ, हमें आकर बचा लो। अब यह सुनकर जेन भी अपने भाई को बचाने के लिए वहाँ से नीचे की ओर जाने लगती है। तभी अब इधर हम देखते हैं कि जुहोंगी की आंखें खुल जाती है और वो उस बर्फ को तोड़ते हुए वहाँ उठ जाता है और कहता है कि लगता है अब इस फॉर्मेशन की पावर कम हो चुकी है, पर आखिर मिस नी को क्या गलतफहमी हो गई है जो वो ऐसा कर रही है। तभी अब इधर घायल मिस नी वांग से कहती है कि मेरे अंदर से इस स्वॉर्ड को बाहर निकालो, मुझे इससे बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है। अब यह सुनकर वांग कहता है कि नहीं, ऐसा करना सही नहीं होगा, आपको मैं सीधा तियान लैंड सेक्ट लेकर चलूंगा, फिर मैं वहाँ आपका डॉक्टर से इलाज कराऊंगा, वही ये स्वॉर्ड को आपके अंदर से सही तरीके से बाहर निकालेंगे। पर फिर भी मिस नी वांग की कोई भी बात नहीं सुनती और उससे इस स्वॉर्ड को बाहर निकालने को कहती है ताकि वो इस फॉर्मेशन को कंट्रोल कर फिर से उन डीमंस को मार सके। अब यह सुनकर वांग उनसे कहता है कि ठीक है, मैं इसे बाहर निकालता हूँ, पर इसके बाद आपको कुछ भी हो गया तो मुझे दोष मत देना। अब इतना बोल वांग उस स्वॉर्ड को उनके बॉडी से बाहर निकाल देता है, जिस कारण अब हम देखते हैं कि मिस नी की हालत अब पहले से भी ज्यादा खराब हो जाती है और वो वहाँ सीधा वांग की बाहों में गिर जाती है। पर इतने में ही वहाँ वो सभी डीमंस मिस नी को जान से मारने के लिए आ जाते हैं। अब यह देख वांग घबरा कर मिस नी से दूर हट जाता है और कहता है, मैंने इन्हें नहीं मारा है। अब यह देखकर उनमें से एक डीमन कहता है कि वह हमारे सेक्ट का ही एक डीमन है, उसने ही मिस नी को मार डाला है। अब इतना बोल वो सभी के सभी डीमन सीधा वांग के ऊपर टूट पड़ते हैं। पर यह देखकर वांग काफी ज्यादा घबरा जाता है कि ये लोग मुझे मारने के लिए आ रहे हैं। पर तभी अब हम वहाँ देखते हैं कि वो सभी डीमंस वांग की तारीफ करते हुए कह रहे होते हैं कि हम जानते हैं तुमने हमें बचाने के लिए मिस नी को मार डाला, जिस कारण उनकी फॉर्मेशन की भी पावर अब कम हो चुकी है, इसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत thank you. पर तभी अब अचानक से वहाँ जुहोंगी भी आ जाता है और मिस नी को वहाँ मरा हुआ देख सीधा उनके पास जाते हुए अपनी काफी तेज पावर रिलीज कर देता है, जिस कारण वो सभी लोग वहाँ से दूर उड़ जाते हैं। तभी इधर अब वांग कहता है कि मुझे कोई ना कोई रास्ता ढूंढना ही होगा यहाँ से बाहर निकलने का। तभी अब जुहोंगी मिस नी की बॉडी को अपने हाथों में लिए काफी ज्यादा सैड होते हुए कह रहा होता है कि ये तुम्हें क्या हो गया, जिसके बाद वो उस स्वॉर्ड को वहाँ से गायब कर देता है और काफी ज्यादा गुस्साते हुए कहता है, आखिर ऐसा किसने किया है। जिस पर वहाँ का एक डीमन कहता है जिस पर वहाँ एक डीमन कहता है कि मिस नी बाहर फॉर्मेशन बना हमें जान से मारते ही जा रही थी, इसलिए वो मरने के ही लायक थी। अब यह सुनकर जुओंगी उस पर सीधा अपने वेपन से अटैक कर उसकी जान ले लेता है और कहता है, अगर मिस नी मर गई है तो तुम लोगों को भी जीने का कोई हक नहीं है। जिसके बाद जुहोंगी वहाँ अपनी डेमोनिक पावर का यूज कर मिस नी को फिर से जिंदा करने की कोशिश करने लगता है। अब यह देखकर वांग काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। तभी उसे वहाँ एक डीमन कहता है कि दोस्त तुम डरो मत, हम सभी तुम्हारे साथ हैं, क्योंकि तुमने हम सभी डीमंस की यहाँ जान बचाई है। अब यह सुनकर वांग अपने मन में सोचने लगता है कि ये मैं कहाँ फंस गया, मुझे जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना होगा। तभी अब दूसरी तरफ जेन भी अपने भाई जांग को बचा लेती है। अब यह देखकर चैंग उससे कहता है कि चलो अब मुझे भी खोल दो। तभी अब इधर जिनियो सेक्ट के सभी डिसाइपल्स उन बचे हुए डीमंस पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देती हैं। पर तभी अचानक से वहाँ एक काफी बड़ा सा डीमन आ जाता है। अब यह देखकर जेन भी घबरा जाती है और कहती है, ये तो एक गोल्डन डैन रियल्म का बिग डीमन है। तभी इधर अब वो बड़ा सा डीमन उन पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है और कहता है, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से ही हमारा मिंग डेमन फेयर खराब हो गया और हमारे इतने सारे साथियों की भी जान चली गई, इसलिए मैं तुम में से किसी को भी नहीं छोड़ूंगा।
अब यह देखकर मास्टर जांग कहते हैं कि बहन इसमें मुझे भी तुम्हारी मदद करने दो। पर तभी वो बड़ा सा डीमन सीधा उनके ऊपर ही कूद पड़ता है, जहां यह देखकर वो लोग वहां से हट जाते हैं। जिसके बाद जेन भी अपनी पावर का यूज कर सीधा उस डीमन पर अटैक कर उसे वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय कर देती है। तभी अब इधर वो डीमन चैंग पर भी अटैक करने लगती हैं, पर चैंग किसी तरह से उनसे बच वहां से भाग जाता है और वांग को आवाज लगाने लगता है कि तुम कहाँ हो। तभी अब अंदर की तरफ वांग अपने बगल वाले डीमन से कहता है कि ऐसा लग रहा है कि जुहोंगी अब मिस नी को ठीक कर ही देगा, इसलिए प्लीज अब तुम मेरी मदद करो, मुझे यहाँ से निकलना ही होगा। अब यह सुनकर वो डीमन कहता है कि तुम चिंता मत करो, हम सभी तुम्हें मास्टर जुहोंगी से प्रोटेक्ट करेंगे। पर तभी अब वांग वहाँ से निकलने की कोशिश करने लगता है, पर तभी अब जुहोंगी भी मिस नी की बॉडी को अपने हाथों में ले वहाँ से बाहर की ओर जाने लगता है, जहाँ अब उसके बाहर जाते ही उसकी बॉडी से काफी तेज एनर्जी रिलीज हो जाती है, जिस कारण वहाँ के सभी के सभी लोग नीचे गिर जाते हैं। जिसके बाद जुआंगी वहाँ से हवा में जा अपने सभी डीमंस को यहाँ से अपने साथ चलने को कहता है। अब यह सुनकर वो सभी के सभी डीमंस उसके साथ जाने लगते हैं, जहाँ यह देखकर जेनवे भी अपने लोगों के साथ उसके पीछे जाने लगती है। तभी इधर वांग उन्हें जाता देख उन्हें रोकने की कोशिश करता है, पर तभी इतने में ही वहाँ जिनियो सेक्ट का एक डिसाइपल सीधा वांग के ऊपर अटैक कर देता है। पर तभी यह देखकर वहाँ एक डीमन आ उस डिसाइपल को ठिकाने लगा वांग को बचा लेता है और कहता है हमारे होते हुए तुम वांग को छू भी नहीं सकते। जिसके बाद वो सभी डीमंस वांग को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने साथ ही लेकर जाने लगते हैं, जहां यह देखकर वांग उनसे कहता है कि मुझे कुछ जरूरी काम है, इसलिए मुझे प्लीज यहाँ से जाने दो। पर वो डीमंस उसकी एक भी बात नहीं सुनते और कहते हैं कि तुम्हारी जान को अभी खतरा है, इसलिए हम अभी तुम्हें यहाँ से कहीं नहीं जाने दे सकते हैं। पर तभी अब मास्टर जांग की नजर वांग पर पड़ जाती है और वो वहाँ कहते हैं तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे धोखा दे डीमन सेक्ट में शामिल होने की। जहाँ यह देखकर वांग भी उससे कहने लगता है कि दम है तो मुझे पकड़ के दिखाओ। यहाँ वांग ऐसा इसलिए कहता है ताकि वो जल्दी से जल्दी आ इन डीमंस को खत्म कर मुझे इनसे छुड़ा ले, फिर मैं सीधा प्रिंसेस यूनी के पास चला जाऊंगा। इसलिए वांग अब और भी बातें मास्टर जांग से कहने लगता है उसे जलाने के लिए, तुम तो एक बेकार पर्सन हो, मुझे पकड़ भी नहीं पा रहे, ताकि वो जल्दी से जल्दी मेरे पास आ सके। पर अब जैसे ही मास्टर जांग वांग के पास आ जाते हैं, वैसे ही उनमें से एक डीमन काफी जोरों से मास्टर जांग पर अटैक कर उसे वहां से दूर फेंक देता है और वांग को अपने साथ ही लेकर वहां से जाने लगता है, जहां वांग बिल्कुल भी उनके साथ नहीं जाना चाहता था, पर फिर भी वो लोग जबरदस्ती अपने साथ उसे लेकर चले जाते हैं। तभी इधर यह देखकर मास्टर जांग वहां अपना सिर पटकने लगते हैं कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.